नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका UKSSSC GUIDE में। मेरा नाम है आशीष रौतेला और आज इस वीडियो में मैं आपको 2022 में जो नोबेल प्राइज़ मिले हैं उनको ट्रिक के माध्यम से याद करवाने वाला हूं। तो बहुत ही Amazing Trick होने वाली है और आप अगर वीडियोस को एक दो बार पूरी देखते हो तो आपको आसानी से वो याद हो जाएंगी। इसी प्रकार से मैंने 2021 के जो नोबेल प्राइज़ हैं उनके लिए भी ट्रिक के माध्यम से याद करवाने की कोशिश करी थी और उसका लिंक मैं आपको यहाँ पे ये लिंक मिल जाएगा उसका, तो आप उसे देखकर भी वो भी कर सकते हो। लेकिन फिलहाल आगामी जो पेपर है उनके लिए ये 2022 के नोबेल प्राइज़ बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। करंट अफेयर्स में यहाँ से उत्तराखंड पीसीएस एक क्वेश्चन तो पूछता ही पूछता है। इसके अलावा भी जो, अ, सेंट्रल लेवल के जितने भी एग्जाम होते हैं, चाहे वो यूपीएससी से लेकर के कोई सीजीएल, एसएससी वगैरह जितने भी होते हैं, ग्रुप डी वगैरह के, यहाँ करंट अफेयर्स से ये क्वेश्चन आने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। दोस्तों क्लास को आगे कंटिन्यू करें उससे पहले मैं आपको एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि यहाँ पे आप चाहे तो हमारे ऑनलाइन बैच को भी ज्वाइन कर सकते हैं। ऑनलाइन बैच, बैच के बारे में कुछ, अ, बेसिक सी जो जानकारियाँ हैं वो यहाँ पे लिखी है। अगर आप इंटरेस्टेड हो, पढ़ना चाहते हो तो इसको पॉज करके आप पढ़ सकते हो। और यहाँ पे जो ये व्हाट्सअप नंबर है इस पर मैसेज करके आप मुझसे क्वेरी भी कर सकते हो। तो दोस्तों अब हम आते हैं नोबेल पुरस्कार 2022 में। तो 2022 में किस किस को नोबेल पुरस्कार मिले हैं उनको ज़रा देख लेते हैं और बहुत ईजिली तरीके से याद करेंगे ट्रिक के माध्यम से, ठीक है। तो पहले ये देखते हैं, पहला जो नोबेल प्राइज़ मिला है वो शांति के क्षेत्र में मिला है। किस किस को मिला है? देखो पहले बात तो ये समझ लो कि शांति के क्षेत्र में नोबेल प्राइज़ वहीं मिलेगा जहाँ पे सबसे ज़्यादा अशांति रही होगी। उस क्षेत्र में अगर किसी ने शांति की पहल करने की कोशिश की होगी तो वहीं मिलेगा। तो 2022 में जो सबसे ज़्यादा अशांति वाला क्षेत्र था, ठीक है, वो कौन सा था? वो था रशिया यूक्रेन वॉर। तो रशिया और यूक्रेन की जो लड़ाई थी वहाँ पे युद्ध हो रहा है, ठीक है, तो अशांति तो हो गई। तो इसके क्षेत्र में या इसको कम करने के लिए अगर किसी ने कोई एफर्ट किया है या फिर इसके जो प्रभाव है या परिणाम है इनको कम करने के लिए किसी ने अगर कुछ हेल्प वेल्प किया है तो उनको इसमें नोबेल प्राइज़ मिला है शांति के क्षेत्र में। अब जो शांति के क्षेत्र में नोबेल प्राइज़ मिला है ये इसमें एक को नहीं मिला है, बाकी बल्कि तीन को मिला है। दो इसमें से संस्थाएं हैं और एक इसमें से कोई व्यक्ति हैं। तो देखो रशिया और यूक्रेन के बीच लड़ाई भी है, तो एक शांति पुरस्कार रशिया को मिला, एक यूक्रेन को मिला, मतलब इनके जहाँ की जो संस्थाएं हैं। अब इनका एक पड़ोसी है, यूक्रेन का पड़ोसी हो गया बेलारूस। तो जो यूक्रेन का पड़ोसी बेलारूस है, तो देखो आपने कभी नोटिस किया होगा ना कि अगर कभी भी किसी दो परिवारों के बीच में अगर लड़ाई झगड़ा हो रहा है तो जो उनके पड़ोसी हैं वो भी तो डिस्टर्ब होंगे ना। अगर हल्ला हो रहा है तो पड़ोसियों को भी तो डिस्टर्बेंस होगा, तो प्रभाव पड़ता है, ठीक है। तो इसी प्रकार से रूस और यूक्रेन जो युद्ध हुआ था उसका प्रभाव किस पे पड़ा? बेलारूस पे भी पड़ा। तो ये इसलिए एक शांति का पुरस्कार बेलारूस को भी मिल गया, ठीक है। तो देखो, तो जो मेमोरियल है, मेमोरियल जो संस्था है ये है रशिया की, रूस की, और जो ये सेंटर फॉर सिविल लिबर्टी जो ये संस्था है ये है यूक्रेन की, और एलेस बलियात्स्की जो ये व्यक्ति हैं ये है बेलारूस के, ठीक है। तो हमको ये याद करना है कि कौन कहाँ का है। वो ऐसे भी पूछ सकता है कि 2022 में शांति का नोबेल पुरस्कार मेमोरियल को मिला, ये निम्नलिखित में से किस देश से संबंधित है? तो ये हो जाएगा रशिया से। तो कैसे याद करेंगे? देखो जो व्यक्ति हैं बलियात्स्की, ये तो हैं बेलारूस के, तो और जो संस्थाएं हैं वो एक यूक्रेन की है और एक रशिया की है। तो कैसे याद रखना है, बहुत सिंपल है। देखो रूस है ना, रूस और यूक्रेन को देखो, यूक्रेन और रूस, तो जो रूस है, रूस में क्या है, तो रूस में देखो कम लेटर हैं, दो दो अक्षरों का बना हुआ है रूस, और यूक्रेन बना हुआ तीन अक्षरों का, तो यूक्रेन रूस से बड़ा है अक्षरों में, ठीक है। तो जो छोटा अक्ष, जो छोटा वाला होगा वो आएगा छोटे वाले के साथ, और जो बड़ा वाला हो जाएगा वो हो जाएगा बड़े वाले के साथ। तो जैसे मेमोरियल लिखा हुआ एक शब्द का है, तो ये छोटा वाला जो है ये रूस के साथ चले जाएगा। जो है सेंटर फॉर सिविल लिबर्टी, तीन चार शब्दों का मिला हुआ एक वो है, तो ये सस्ता मतलब शब्दों के मामले में या इसके मामले में बड़ी है, तो ये जाएगी बड़े वाले के साथ, यूक्रेन के साथ। तो कभी भी अगर कंफ्यूजन होगा ना इन दोनों में कि कौन कहाँ का है, तो इस चीज़ को माइंड में रख लेना। और तीसरे हैं जो एलियस बलियात्स्की हैं, वो बेलारूस के हैं। तो रूस आपको कंफर्म हो गया और यूक्रेन कंफर्म हो गया कि रूस का कौन है, यूक्रेन का कौन है। तो तीसरा जो बचा कौन बचा, वो फिर बेलारूसी तो बचेगा। तो ये हो गए इनके नाम। अब हम इनको याद कैसे करेंगे उन उसको देखते हैं। तो ट्रिक ये है हमारी, आपको बस एक चीज़ सोचनी है कि 2022 में, क्योंकि ये नोबेल पुरस्कार 2022 के हैं, इसलिए हम हर किसी के आगे 2022 लगाएंगे, जिससे कि हमें कन्फ्यूज़न ना हो। तो 2022 में शांति के लिए बलिया में मेमोरियल सेंटर खोला गया। तो ये मानो कि बलिया कोई जगह है, जैसे भारत में पता होगा आपको कि बलिया उत्तर प्रदेश में एक जगह पड़ती है। तो ये है कि 2022 में शांति के लिए बलिया में क्या एक मेमोरियल सेंटर खोला गया, ठीक है। क्या खोला गया? एक मेमोरियल सेंटर। कहाँ पे? बलिया में। किसके लिए? शांति स्थापित करने के लिए। तो 2022 में शांति स्थापित करने के लिए बलिया में एक मेमोरियल सेंटर खोला गया। बस आपको ये लाइन ध्यान में रखनी है। तो बलिया से क्या हो जाएगा? तो बलिया से हो जाएगा देखो बलियात्स्की, ठीक है। इसमें आगे बलियात्स्की में आगे बलिया बलिया आ रहा ना, तो आप यहाँ से बलिया पकड़ लोगे। और आप घबराओ मत, क्योंकि जब पेपर आपके पास आएगा, आपके पास जब ऑप्शन होंगे ना, तो आपके दिमाग में एकदम से ये आएगा यार बलिया से तो बलियात्स्की ही बन रहा, क्योंकि दूसरा कोई ऑप्शन इस तरीके से बनेगा ही नहीं। अब दूसरा आता है मेमोरियल। तो मेमोरियल तो पूरा मेमोरियल ही है, मेमोरियल को मिला कहाँ का है, एक शब्द का, तो इसलिए रूस का हो जाएगा। फिर तीसरा है सेंटर। तो सेंटर याद रखना है, देखो पूरा याद करने की जरूरत नहीं रहती है सेंटर फॉर सिविल लिबर्टी, क्योंकि हमारे पास ना यहाँ पे चार ऑप्शन होते हैं, हमको बस ऑप्शन मतलब हमको बस एक हिंट चाहिए होती है जिससे कि हम सही ऑप्शन तक पहुँच जाए, ठीक है। तो यहाँ पे सेंटर का, सेंटर से हो जाएगा सेंटर फॉर सिविल लिबर्टी। तो क्या याद रखना है कि 2022 में शांति के लिए बलिया में मेमोरियल सेंटर स्थापित किया गया, ठीक है। कहाँ पे? बलिया में मेमोरियल सेंटर स्थापित किया गया, किसके लिए? शांति का। तो इससे आपको ये पता चल रहा है कि शांति के क्षेत्र में 2022 में जो नोबेल प्राइज़ मिला है वो किस किस को मिला है।
अब आते हैं दूसरे पे। तो अब देखते हैं दोस्तों केमिस्ट्री के क्षेत्र में। तो केमिस्ट्री में जो नोबेल पुरस्कार मिला है वो भी तीन लोगों को मिला है, ठीक है। तो मैक्सिमम एक चीज़ ध्यान रखो, मैक्सिमम तीन लोगों को ही नोबेल पुरस्कार मिल सकता है किसी भी क्षेत्र में एक साल में, उससे ज़्यादा नहीं मिल सकता है। तो एक जो मिला है इनका नाम है कैरोलिन बर्टोजी, दूसरे हैं मॉर्टेन मेल, मेल्डल और तीसरे हैं बैरी शार्पलेस। तो जो बैरी शार्पलेस है ना, इसको इनको ना दूसरे टाइम मिला है। अब इनको क्यों मिला है, ठीक है, किस क्षेत्र के लिए मिला है, तो ये मिला है इनको क्लिक केमिस्ट्री के लिए। तो अब हम देखते हैं कि हमें इनको याद कैसे करना है, क्योंकि लिखे हुए तो आपको कहीं भी मिल जाएंगे, मैगजीन में मिल जाएंगे, न्यूज़पेपर में कहीं भी मिल जाएंगे। समस्या ये होती है कि याद कैसे करें इनको। याद करने के लिए जो ट्रिक है वो इस प्रकार से है, सबके आगे वही करेंगे कि 2022 में केमिस्ट्री की लैब में, देखो केमिस्ट्री जो होती है, रसायन जो होता है, केमिस्ट्री की लैब होती है, आपको सबको पता होगा कि केमिस्ट्री में लैब होती है। तो 2022 में केमिस्ट्री की लैब में केरोसिन डालकर, केरोसिन बोलते हैं ना जिसे मिट्टी का तेल बोलते हैं, ठीक है, घरेलू भाषा में जिसे मिट्टी का तेल बोलते हैं, ठीक है, वही केरोसिन। तो केरोसिन डालकर मेडल को शार्पलेस किया गया। अब अब ये मानो कि कोई मेडल था, वो जो मेडल था वो मेडल ना किनारों से, मतलब जो गोल मेडल था ना, वो किनारों से जो उसके मतलब आ, वो बॉर्डर था, वो बॉर्डर से ना बहुत ज़्यादा शार्प था। तो शार्प मतलब सबको पता होगा कि मतलब जो जैसे ब्लेड होती है ना बहुत शार्प होती है, जिससे कि कटवट जाता है, तो वो मेडल ना बहुत शार्प था। तो अब ये बोला गया यार कि इस मेडल की जो शार्पनेस है, जो इतना शार्प है, इसको कम कैसे किया जाए, ठीक है, उसको शार्प लेस करना है। लेस मतलब होता है रहित, बिना शार्प के, यानी कि जो नुकीलापन है उसका, उसको ख़त्म करना है, वरना तो कोई गले में उस मेडल को डालेगा, पकड़ेगा, वो तो कट जाएगा। तो केमिस्ट्री की लैब में क्या किया गया है, इन्होंने उसमें ना कैरोसिन डाला। क्या डाला उसमें? कैरोसिन। उसके जो किनारे थे ना, गोल था वो, तो उसके किनारों में इन्होंने कैरोसिन डाला। तो जब इन्होंने कैरोसिन डाला तो वहाँ पे ना एक रिएक्शन हुई, क्योंकि वो मेडल, ये मान के चलो कि वो मेडल किसी एक ऐसे धातु से बना हुआ था जिसका, जिसको कि कैरोसिन डाल के जिसमें रिएक्शन हो रहा था। तो कैरोसिन डाल के क्या किया, किनारे किनारे पे डाला, जिससे कि उसकी जो धार है ना वो कम हो गई, ठीक है। तो अब वो बिना धार वाला बन गया, अब वो शार्पलेस हो गया, ठीक है, वो जो मेडल है। तो बस यही ध्यान में रखना है कि 2022 में केमिस्ट्री की लैब में कैरोसिन डालकर मेडल को क्या किया गया, शार्पलेस किया गया। तो कैरोसिन से क्या हो जाएगा, कैरोसिन से हो जाएगा क्या, कैरोलिन बर्टोजी। देखो कैरोलिन कैरोसिन मिलता जुलता नाम आ रहा है ना, कैरोलिन कैरोसिन, कैरोलिन कैरोसिन, ऐसे मिलता जुलता नाम है ना, तो कैरोसिन से क्या, कैरोलिन बर्टोजी ये हो जाएगा। दूसरा क्या है, दूसरा क्या है, कैरोसिन डालकर मेडल को शार्पलेस किया गया। किसको किया गया, मेडल को। तो मेडल से क्या याद रखना है हमें, मेडल से हमको याद रखना है क्या, मेडल, इससे याद रखेंगे हम मेडल। तो मेडल मेडल मिलता जुलता नाम आ रहा ना। तो और तीसरा है केरोसिन डालकर मेडल को क्या किया गया, शार्पलेस किया गया, मतलब बिना शार्प वाला, बिना धारदार। तो शार्पलेस से क्या हो जाएगा, शार्पलेस से हो जाएगा क्या, बैरी शार्पलेस। तो इनके तो सरनेम में ही शार्पलेस आ रहा है, ठीक है। तो केमिस्ट्री से ये हो गया, बहुत सिंपल सा है कि 2022 में केमिस्ट्री की लैब में केरोसिन डालकर मेडल को शार्पलेस किया गया, ठीक है। अच्छा, और ये ध्यान में रख लेना कि ये क्लिक केमिस्ट्री के लिए दिया गया है इनको, बस ये पॉइंट भी नोट कर देना, ओके। तो अगला जो हमारा क्षेत्र है वो है भौतिकी। तो भौतिकी में भी तीन लोगों को मिला है, एक है एलियन एस्पेक्ट है, ठीक है, एक है जॉन क्लोजर है और तीसरे है एंटन जिलिंगर है, ठीक है। अब इनको क्यों मिला है, इनको मिला है क्वांटम फिजिक्स के लिए। तो केमिस्ट्री में मिला था किसके लिए, क्लिक केमिस्ट्री के लिए, और फिजिक्स में मिला है क्वांटम फिजिक्स के लिए, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान में रखना। अब इनको हम याद कैसे करेंगे, जो इनके जो नाम है, क्वांटम फिजिक्स तो आप याद में कर लोगे, उसमें कोई वो नहीं है। तो जो हमारी फिजिक्स के जो नोबेल प्राइज़ याद करने की जो ट्रिक है, 2022 में जो नोबेल प्राइज़ मिले हैं वो ये है कि 2022 में फिजिक्स की क्लास में, जैसे हमने केमिस्ट्री की लैब बोला था ना, ताकि हमको पता चल जाए कि वो जो नोबेल प्राइज़ मिले हैं वो केमिस्ट्री में मिले हैं। तो इसीलिए यहाँ पे ये चीज़ ध्यान रखो कि 2022 में फिजिक्स की क्लास में एलियन ने, देखो ये एलियन, एलियन देखो ये जो एलियन है, एलियन से आप यहाँ पे ये समझ सकते हो कि बोलते नहीं कि हम कि एलियन आ गया यार, तो एलियन आ गया मतलब दूसरे ग्रह का कोई प्राणी है या जो हमारी पृथ्वी का नहीं है, कोई एलियन नहीं बोलते कि एलियन शिप है या इस तरीके से। तो ये इमेजिन करो, ये मान के चलो कि 2022 में फिजिक्स की क्लास में एक एलियन आया और उस एलियन ने न्यूटन का लॉ पढ़ा। न्यूटन का लॉ तो जो पृथ्वी पर रहते हैं उन्होंने सबने पढ़ा होगा, ठीक है, लेकिन जो एलियन आ रहा है बाहर से, जो एलियन है, ठीक है, इस ग्रह का नहीं है, जो दूसरा ग्रह का है, उसने तो पहली बार पढ़ा ना। तो ये ध्यान रखो कि 2022 में फिजिक्स की क्लास में एलियन ने न्यूटन का लॉ पढ़ा। अब इसको देखना है कि यहाँ से क्या-क्या है। तो फिजिक्स की क्लास, तो क्लास से हमें क्या याद करना है, से हम याद करेंगे क्या, क्लोजर, ठीक है, क्लोजर आ रहा है ना, क्लासर भी इसको आप बोल सकते हो, क्लोजर भी बोल सकते हो। तो क्लासर या क्लोजर ये ध्यान में आ रहा है क्लास, इससे आप इसको कर सकते हो। दूसरा क्या आ रहा है कि एलियन, ठीक है, तो एलियन से आप क्या याद रखोगे, एलियन से या आप याद रखोगे एलियन एस्पेक्ट, ठीक है, इसका जो नाम ही है वो एलियन ही है स्टार्ट में, तो एलियन एस्पेक्ट इससे याद रखोगे। और तीसरा क्या है, तीसरा है क्या, न्यूटन का लॉ पढ़ा, तो न्यूटन से क्या याद रखोगे आप, एंटन, ठीक है, न्यूटन एंटन, न्यूटन एंटन, मिलता जुलता नाम है ना, तो न्यूटन से क्या हो जाएगा, एंटन जिलिंगर हो जाएगा। तो सारा नाम, पूरा नाम याद नहीं करना है, बल्कि आपको एक एक शब्द पकड़ने हैं जिससे कि आप ऑप्शन को सही टिक मार दो। तो एक बार और रिपीट करता हूँ, तो क्यों क्या बोला मैंने कि दो, तो 2022 में फिजिक्स की क्लास में एलियन ने न्यूटन का लॉ पढ़ा, तो क्लास से हो जाएगा क्लोसर हो जाएगा, ठीक है, एलियन से एलियन ही हो जाएगा, न्यूटन से हो जाएगा एंटन। तो ये फिजिक्स के हो गए। आपको ये थोड़ा सा अजीब सा लग रहा होगा, लेकिन यकीन मानो कि आप इस वीडियो को अगर दो बार देख लेते हो ना तो आपको ना हंड्रेड परसेंट ये क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो ज़्यादा वो कुछ नहीं है, बस आपको ये लाइन ना दो तीन बार दो तीन बार पढ़नी है आपने। तीसरा जो आता है वो आता है अर्थशास्त्र का क्षेत्र आता है, ठीक है। तो अर्थशास्त्र के क्षेत्र में भी यहाँ पे तीन लोगों को मिला है, एक है फिलिप, दूसरा हो गया डगलस डायमंड हो गया, तीसरा हो गया बेन एस बर्नानके हो गया, ठीक है। तो अब ये हैवी हैवी से नाम है, मतलब हमारे लिए अंग्रेजों के जो नाम होते हैं ना या भारतीय, वो बहुत अजीब अजीब से होते हैं, तो याद ही नहीं होते हैं। तो देखो तीन फिजिक्स के क्षेत्र में भी तीन लोगों को मिला, केमिस्ट्री में भी तीन लोगों को मिला, यहाँ भी तीन लोगों को मिला। इतने ज़्यादा नाम ना कंफ्यूज कर लेते हैं, नाम कई बार याद हो जाते हैं लेकिन कौन सा किसको मिला ये याद नहीं होता है। तो ये जो ट्रिक्स हैं इनके माध्यम से मैं ये कोशिश कर रहा हूँ कि आपको नाम याद तो हो लेकिन किसको किस में मिला है वो भी याद हो, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इनको जो मिला है अर्थशास्त्र के क्षेत्र में, क्यों मिला है? वो मिला है इनको बैंक और जो फाइनेंशियल क्राइसिस होता है उसमें रिसर्च के लिए। मतलब अगर वित्तीय जोखिम या वित्तीय अगर कोई क्राइसिस आ गया या फाइनेंशियल क्राइसिस आ गया तो उस क्षेत्र में इन्होंने रिसर्च किया तो उसके लिए मिला है, ठीक है। अब देखते हैं कि इसकी ट्रिक क्या है, किसकी, जो इनको अर्थशास्त्र के क्षेत्र में यानी कि जो इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में मिला उसकी ट्रिक क्या है। फिर से वही है 2022 में, ये हम हर किसी में करेंगे क्योंकि तभी तो हमें याद रहेगा कि ये 2022 वाले हैं। 2022 में इकोनॉमी को, ठीक है, इकोनॉमी मतलब समझते हैं ना अर्थव्यवस्था, तो 2022 में इकोनॉमी को फ्लिप करने के लिए डायमंड को बैन किया। अब आपने ये चीज़ पढ़ा होगा, अगर आपने थोड़ा बहुत इकोनॉमिक्स वगैरह पढ़ रखी है तो आपको पता होगा कि आ, हमारे देश में क्या होता है कि जब महँगाई आती है तो महँगाई को रोकने के लिए कुछ आरबीआई कुछ करता है, या अगर हमारे देश में मंदी चल रही है तो उसको रोकने के लिए कुछ प्रयास करते हैं। तो सपोज ये मान के चलो कि 2022 में इकोनॉमी बहुत मंदी चल रही थी, इकोनॉमी बहुत गिरी हुई थी, उसको बढ़ाने के लिए क्या किया इन्होंने, फ्लिप करने के लिए, फ्लिप मतलब होता है बदलने के लिए उसको, ठीक है, अगर बुरी चल रही है तो अच्छी, अगर अच्छी है तो बुरी। तो इकोनॉमी को फ्लिप करने के लिए डायमंड को बैन किया। यहाँ पे ध्यान में क्या रखना है, पहले है 2022 में इकोनॉमी को, तो ये जो नाम है या ये जो अभी आने वाले हैं इनको इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में मिला है, तो इकोनॉमी से तो आपको वो क्लियर हो जाएगा कि इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में मिला है, ठीक है। तो 2022 में इकोनॉमी को फ्लिप करने के लिए, तो जो फ्लिप है, ठीक है, तो फ्लिप से हम क्या याद रखेंगे, फ्लिप से याद रखेंगे हम क्या, फिलिप एच डाई बविंग। तो डाई बविंग याद करने की जरूरत नहीं है, बस फिलिप याद कर लो, इससे काम निकल जाएगा, ठीक है। तो फ्लिप करने के लिए फ्लिप फ्लिप वगैरह वो आ रहा है। फ्लिप करने के लिए डायमंड को बैन किया, किसको बैन किया भाई, डायमंड को। तो डायमंड से क्या याद करेंगे हम, तो डायमंड से याद करेंगे, देखो डगलस डब्ल्यू डायमंड आ रहा है, तो डायमंड से तो डायमंड ही हो जाएगा। और तीसरा क्या है, बैन किया, क्या, इकोनॉमी को फ्लिप करने के लिए डायमंड को बैन किया। तो बैन से क्या हो जाएगा, बैन से ये हो जाएगा हमारा, सॉरी ये यहाँ पे है, बैन से हो जाएगा ये बेन एस बर्नानके। तो स्टार्टिंग में इसका जो नाम है वो बैन है, ठीक है। तो यहाँ से आपको ये याद हो जाएंगे। 2022 में इकोनॉमी को फ्लिप करने के लिए डायमंड को बैन किया। नोबेल प्राइज़ का जो अगला क्षेत्र है वो है साहित्य।
छह क्षेत्रों में ये मिलता है, ठीक है। तो साहित्य में देखो क्या किसको मिलता है, तो साहित्य में मिलता है एर्नी अर्नेक्स को, ठीक है, और ये है फ्रांस की। तो एक ही को मिला है, वैसे इसमें ट्रिक की मुझे ज़रूरत लगती नहीं है क्योंकि ये सिर्फ एक नाम है, तो एक नाम है और आप इसको वैसे याद कर सकते हो कि एनी अर्नेक्स को मिला है। लेकिन फिर भी अगर नहीं हो पाता तो इसको हम ट्रिक के माध्यम से भी अगर देखें तो हम ऐसे कर सकते हैं कि 2022 में फ्रांस में, ठीक है, कहाँ की बात हो रही है, फ्रांस की बात हो रही है, क्योंकि अक्सर जो एक होता है ना, जो ये साहित्य हो गया या जो शांति हो गया, ये दो ऐसे क्षेत्र हैं, यहाँ से किस देश के हैं ये भी पूछे जाते हैं कई बार। तो ये क्या है ट्रिक कि 2022 में फ्रांस में बुक खरीदने के लिए, भाई बुक क्यों बोल रहा हूँ मैं, मैं बुक का मतलब यहाँ पे बुकर प्राइस मत समझ लेना, ठीक है। मैं बुक इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि किताब जो होती है वो साहित्य में तो आएगी ना, तो अगर साहित्य का संबंध, लिटरेचर का संबंध तो किताबी से होगा ना। तो 2022 में फ्रांस में बुक खरीदने के लिए क्या करना, बुक खरीदने के लिए 2022 में मनी नहीं चाहिए थी। भाई क्या नहीं चाहिए थी आपको मनी? आपको पता है कि आप हर जगह बुक खरीदने जाओगे तो आपको मनी की ज़रूरत पड़ती है, तो मनी बिना मनी के तो कुछ होता नहीं है। लेकिन फ्रांस में 2022 में ये बोला गया कि अगर आपको कोई बुक खरीदनी है तो आपको पैसों की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको मनी की कोई ज़रूरत नहीं है। तो मनी से याद करना है आपको एनी, मनी एनी मिलता जुलता नाम है, ठीक है। और कहाँ पे नहीं है मनी की ज़रूरत बुक खरीदने के लिए, फ्रांस में, तो इसलिए ये एनी अर्नेक्स कहाँ की हो जाएगी, ये फ्रांस की हो जाएगी। तो चलो ये भी आई होप क्लियर हो गया होगा। अगला है चिकित्सा। तो चिकित्सा के क्षेत्र में जो मिला है स्वांते पाबो को मिला है और ये स्वीडन के हैं। और इनको क्यों मिला है, इनको मिला है कि मानव के क्रमिक विकास पर शोध करने के लिए। ट्रिक क्या है, ट्रिक यह है कि 2022 में स्वीडन में पाबो में मेडिसिन फ्री मिली। क्या मिली? स्वीडन में पाबो में मेडिसिन, मतलब पाबो कोई जगह का नाम है, आपको पता है, ठीक है। तो पाबो या फिर जैसे पौड़ी में भी है, या इसको हम स्वीडन बोल देते हैं क्योंकि ये स्वीडन देश के हैं जो ये स्वांते पाबो है। तो ट्रिक है कि 2022 में स्वीडन में पाबो में मेडिसिन फ्री मिली, ठीक है। तो स्वीडन में जो एक जगह थी पाबो, वहाँ पे क्या मेडिसिन फ्री मिली। तो मेडिसिन से क्या हो जाएगा कि मेडिसिन के क्षेत्र में मिला, और किसको मिला, पाबो को मिला, ठीक है। स्वांते पाबो इनका पूरा नाम है। तो अगर आपको स्वीडन याद नहीं भी करना है तो आप बस इतना भी कर लो कि पाबो में 2022 में पाबो में मेडिसिन फ्री मिली, बस इतना कर लो कि 2022 में पाबो में मेडिसिन फ्री मिली, तो आपका काम हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे 2022 के नोबेल प्राइज़। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा और ये ट्रिक आपके लिए बेनिफिशियल होंगी। तो दोस्तों अभी तक अगर किसी ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और वीडियो पसंद आती है तो अपने दोस्तों में शेयर किया करो, लाइक किया करो। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।